दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे ccmh vs vfnr के बीच होने वाले मैच के बारे में। कौन सा बल्लेबाज आपको आज के इस मैच में बेशक रन बना के देगा, बॉलिंग से विकेट लेके देगा, इस मैच का आपके लिए पिच रिपोर्ट क्या होगा, प्लेइंग इलेवन क्या होगा, प्लेयर्स बैटल क्या होगा, सभी चीजों के ऊपर वन बाय वन बात करेंगे। बस आप चैनल के ऊपर नए आए हो, पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। टॉस हो जाने का लाइनअप आ जाने का आखिरी के पांच मिनट में हमारी फाइव टीम से तो Telegram channel पर ज्वाइन हो जाना, जहां पे ज्वाइन होना आपके लिए एकदम फ्री है। मैं वहीं पे अपने ग्यारह प्लेयर्स पूरे क्या को सभी चीजें टॉस हो जाने का लाइनअप आ जाने के बाद सबसे पहले शेयर कर देता हूँ। टेलीग्राम सर का लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन बॉक्स में दे रखा है। सबसे पहले बात कर लेते हैं कौन सी टीम मैच जीत सकती है। यकीन मानो अगर आपका ये प्रेडिक्शन सही हो गया तो सेवेंटी परसेंट कॉन्टेस्ट आप ऐसे ही ऑन कर सकते हो। ccmh की टीम ने आखिरी के जो अपने पांच मैचेस खेले हुए हैं उसमें से तीन मैचेस जीत करके आ रही है, एक मैच हार करके आ रही है और एक मैच जो इसका अबेंडन गया हुआ है, यानी काफी स्ट्रॉन्ग जोन में जोन में। वहीं vfnr की टीम है आखिरी के पांच मैचेस वो खेला है, तीन मैचेस जीत करके आ रही है और दो मैचेस हार करके आ रही है, यानी कि कहीं ना कहीं दोनों ही टीमें एकदम बराबरी का परफॉर्मेंस करके दे रही हैं। अगर मुझे लगता है स्नेत्रम चल गया तो ईजिली ये मैच ccmh की टीम ये मैच जीत जाएगी, लेकिन अगर यहाँ से स्नेत्रम फ्लॉप गया तो कहीं ना कहीं vfnr की टीम भी काफी स्ट्रांग नजर आ सकती है। वहीं अगर मैं बात करूं इस मैच के पिच रिपोर्ट की तो ये जो मैच हो रहा है ये आपको एस लूसिया के दरन सेमी के मैदान के ऊपर देखने को मिल रहा है। यहाँ पे आपको आखिरी के चार मैचेस में एटी वन रन का एवरेज स्कोर देखने को मिला हुआ है, यानी कि कहीं ना कहीं रन्स बन रहे हैं, आपको ये चीज ध्यान में रखना है। अब बात करें एक एक प्लेयर के एनालिसिस पे तो सबसे पहले विकेट कीपिंग सेक्शन आपके लिए दो अच्छे ऑप्शन है। एक यहाँ से एस नेत्रम जो कि आपको जो कि आपको ccmh की टीम की ओर से कैप्टनसी भी करते हुए नजर आ रहा है, बल्लेबाज में भी ओपनिंग के लिए नजर आ रहा है, प्लस आपको विकेट कीपिंग से भी पॉइंट्स दिला के जा रहा है, तो आपके लिए काफी शानदार बल्लेबाजी ऑप्शन रहने वाला है। आखिरी मैच जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि फ्लॉप होने के चांसेस है, सेम वही हुआ, फ्लॉप हुआ। एक बार फिर से मुझे लगता है पहले मैच की तरह अच्छा परफॉर्मेंस करने के चांसेस बहुत ज्यादा हाई लेवल के हैं। उसके अलावा यहाँ से बात करूँ तो जे पीटर के साथ जाऊंगा जो कि आपको बल्लेबाज में तीसरे नंबर पे नजर आ जाएगा। एज अ विकेट कीपर ये भी खेल रहा है, शुरू के मैचेस में इसका भी परफॉर्मेंस काफी अच्छा था, लेकिन आखिरी के मैचेस में कोई ज्यादा फॉर्म में नजर नहीं आ रहा है। लेकिन प्लेयर सही पॉइंट के लिए आपके लिए एक अच्छा प्लेयर रहने वाला है, आप जीएल में इसके ऊपर रिस्क ले सकते हो, लेकिन स्मॉल लीग में निकालने की गलती जल्दी मत करना। बल्लेबाजी ऑप्शन बात को नंबर वन चॉइस रहेगा जिसका नाम आपको यहाँ से देखने को मिलेगा जे एली बॉक्स, जो कि आखिरी मैच हमारा वाइस के में था और हमें अपने दम के ऊपर अल्ट्रा मेगा क्लीन कराने में बहुत बड़ी मदद किया हुआ है। बल्लेबाजी में भी आपको तीसरे चौथे नंबर पे नजर आ जाएगा, प्लस आपको बॉलिंग से भी दो ओवर पूरा करके देगा। उसके बाद यहाँ से आर मोजेस जो कि आपको बल्लेबाजी में भी फोर नंबर पे नजर आ जाएगा, प्लस बॉलिंग से भी दो ओवर पूरा करके देगा। तो ये दोनों प्लेयर्स आपके लिए जीएल के लिए कैपेसिटी वाइज कैपेसिटी के लिए अच्छा ऑप्शन है कि number one choice J Ali box रहेगा, number two choice S Netram रहेगा, number three choice R Moses रहेंगे। ये तीनों प्लेयर्स आपके लिए कैपेसिटी वाइज कैपेसिटी के लिए एक अच्छे प्लेयर रहेंगे। ये तीनों में से कोई एक प्लेयर ऐसा जरूर होगा जो कि आपको हंड्रेड के करीब पॉइंट्स दिला के जाएगा और एक प्लेयर ऐसा होगा जरूर जो कि फिफ्टी सिक्सटी के करीब पॉइंट्स दिला के जाने के चांसेस ज़्यादा है। जे एली बॉक्स और एस नेत्रम के चलने के चांसेस मुझे थोड़े से ज़्यादा नजर आ रहे हैं। उसके बाद यहाँ से मैं बात करूँ तो ई चालीस जो कि बल्लेबाज में ओपनिंग करेगा, आखिरी मैच में पंद्रह बॉल पे आठ रन बनाया, उससे पहले वाले मैच में भी फ्लॉप गया, लेकिन ओपनिंग कर रहा है उसके बावजूद भी दोनों मैचेस में फ्लॉप गया। पहला मैच अबेंडन किया हुआ है ccmh की टीम का, तो ये मैच को ध्यान मत देना, दो मैच खेला दोनों ही मैचेस में फ्लॉप गया, लेकिन ओपनिंग करेगा आपके लिए एक अच्छा प्लेयर बन सकता है। डी थॉमस जो कि बल्लेबाज में फोर्थ नंबर पे आएगा, लेकिन फिर भी हर मैच के अंदर अच्छी पारियां खेल के दे रहे हैं, दो मैचेस के अंदर दोनों मैचेस के अंदर प्लेयर सही पॉइंट दिला के क्या हुआ है। उसके बाद यहाँ से आप अपनी टीम में लेकर के चल सकते हो यहाँ से दी सोलोमन जो कि आपको एक से दो ओवर बॉलिंग करके दे सकता है। आखिरी मैच से एक ओवर बॉलिंग किया, यहाँ पर इसको दो ओवर बॉलिंग पूरा मिला, वहाँ पे इसको एक विकेट भी मिला हुआ है यहाँ पे। और कई मैचेस ऐसे गए हुए जहाँ पे इसने बॉलिंग कर रखा है, लेकिन कई ऐसे मैचेस भी जाते हैं जहाँ पे बॉलिंग नहीं मिलता है। अगर बॉलिंग नहीं मिलेगा तो सेवन नंबर करीब बल्लेबाजी लाएगा, यानी कि बिल्कुल भी अच्छा चॉइस नहीं रहेगा। तो आपके लिए अच्छा ऑप्शन कौन रह सकता है, अगर दी सोलोमन बॉलिंग करेगा तो ये आपके लिए एक अच्छा प्लेयर बन सकता है। बाकी मैं अपनी टीम में यहाँ से तो लूंगा दी थॉमस को, आप रिस्क लेना चाहते हो तो ये चार्ल्स के साथ जा सकते हो जो कि बल्लेबाजी में ओपनिंग करेगा। उसके बाद यहाँ से मैं ऑलराउंडिंग ऑप्शन के बाद को नंबर वन चॉइस रहेगा ती सुकुआ और दी एदवाद। यहाँ से दी एदवाद जो है vfnr की टीम की ओर से बल्लेबाजी में ओपनिंग के लिए नजर आ जाएगा। आखिरी मैच में पैंसठ रन की पारी खेल के दिया हुआ है सिर्फ सत्ताईस बॉल के अंदर, प्लस शुरू के मैचेस में एक ओवर बॉलिंग भी कर रखा है, यानी कि बॉलिंग भी कर सकता है, ऐसा नहीं है कि बॉलिंग नहीं कर सकता। जब इसने पहला मैच खेला था वहां पे इसने बॉलिंग भी कर रखा है एक एक ओवर, आपके लिए एक अच्छा प्लेयर रहने वाला है। और इसके फ्लॉप होने के भी चांसेस है, ये चीज़ आपको याद रखना। अगर vfnr की टीम आपको लग रहा है कि मैच हारने वाली है तो फिर उसके बाद यहाँ से आपको एक ऐसा प्लेयर यहाँ से ए प्रोस्पोरी जो कि आपको आखिरी मैच से दो ओवर बॉलिंग पूरा करके आया हुआ है। ए प्रिंस जो कि vfnr की टीम की ओर से बल्लेबाज में भी ओपनिंग कर रहा है और बॉलिंग से भी दो, ए, एक से दो ओवर करेगा ही करेगा और अपनी कैपेसिटी है, यानी कि आपके लिए ये ट्रम्प कार्ड प्लेयर रह सकते हैं जीएल के लिए। ग्रैंड लीग के लिए आपके लिए ए प्रिंस जीएल के लिए एक ट्रम्प कार्ड प्लेयर रहेगा और दूसरा ए प्रोस्पोरी, ये दोनों का आपको अपनी तीन से तीन तीन चार चार जीएल टीम में रख लेना है। ये दोनों आपको अच्छा खासा विन कराने में मदद कर सकते हैं। बॉलिंग ऑप्शन में बात करूंगा, उससे पहले बता दूं विदिक टीम का इनिशियल टीम है, डेमो टीम बना के दे रहा हूं, एक प्ले का एनालिसिस बताने के लिए। बाकी अगर आपका हमारी फाइव टीम से जिस टीम से मैं खुद इस मैच के अंदर पैसे लगाने वाला हूँ तो आपको हमारे Telegram channel पर ज्वाइन होना पड़ेगा, जहां पे ज्वाइन होना आपके लिए एकदम फ्री है। मैं वहीं पे अपने ग्यारह प्लेयर्स पूरे कैमरास का सभी चीज़ें टॉस हो जाने का, लाइनअप आ जाने का सबसे पहले शेयर कर देता हूँ। Telegram channel का लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में अक्सर सबसे ऊपर पिन किया हुआ देखो मिल जाएगा। और पचपन हज़ार से भी ज़्यादा लोग हमारे Telegram channel पर पहले से ज्वाइन है, आप भी ज्वाइन हो जाओ, वहीं पे मैं अपनी फाइव टीम शेयर करूंगा। अगर आप भी लाइव मैच देखते हो तो आपको मालूम होगा कई बार प्रेस कॉन्फ्रेंस वगैरह से कई चीज़ें मालूम चल जाते हैं, वहाँ से अगर कुछ भी पता चलेगा तो वो चीज़ मैं आपके Telegram channel पर सबसे पहले शेयर कर दूंगा। Telegram channel का लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन बॉक्स में दे रखा है, ज्वाइन हो जाओ। बॉलिंग ऑप्शन है आखिरी मैच के आर्नोल्ड ने हमें अपने दम को अल्ट्रा मेगा क्लीन कराने में बहुत बड़ी मदद किया है। एक बार फिर से मैं इसको लेकर के चलूंगा, दो ओवर बॉलिंग पूरा करेगा और आपके लिए एक विकेट देगा बॉलर बन सकता है। अगर आपको लग रहा है मेरी तरह ccmh की टीम मैच जीतेगी तो, आपको लग रहा है कि ccmh की टीम मैच हारेगी तो फिर इसके फ्लॉप होने के चांसेस हैं। दी जॉन का भी सेम वही है, ये दोनों बॉलर्स तभी चलेंगे जब ccmh की टीम को मैच जीतना होगा। बाकी ज़्यादा चांसेस है कि दी जोन इस मैच से चलेगा, दी जॉन यहाँ से चलेगा और के अर्नोल्ड फ्लॉप हो सकता है या फिर इसको मैक्सिमम एक ही विकेट मिलेगा। उसके बाद यहाँ से बात कर दो कोई भी ज़्यादा अच्छा ऑप्शन नहीं रहेगा, लेकिन हाँ के एस सी हिल्स और एच स्मिथ दोनों आपको एक एक दो दो ओवर बॉलिंग पूरा करके देंगे। के एस सी हिल्स आपको दो ओवर दो ओवर बॉलिंग पूरा करेगा और एक अच्छा बॉलर है। vfnr की टीम का इस समय का सबसे मेन बॉलर है, आपके लिए एक शानदार बॉलिंग ऑप्शन रहेगा। उसका एच स्मिथ की बात करो, आखिरी मैच इसको सिर्फ एक ओवर बॉलिंग मिला, यहाँ पर इसको दो ओवर बॉलिंग पूरा मिला, यहाँ पर भी इसने दो ओवर बॉलिंग पूरा किया हुआ। अक्सर लगभग लगभग सेवेंटी परसेंट मैचेस में आप मान सकते हो कि इसको एक ओवर नहीं मिलेगा, पूरा दो ओवर बॉलिंग मिलेगा। तो दो ओवर बॉलिंग पूरा मिलेगा तो आपके लिए एक अच्छा प्लेयर रह सकता है। लेकिन अगर आप रिस्क लेना चाहते हो आप अपनी टीम से यहाँ से एच स्मिथ को निकाल सकते हो और एच स्मिथ को निकाल करके यहाँ से अपनी टीम में ले सकते हो, जिसका नाम है यहाँ से ए प्रिंस। ए प्रिंस को ले सकते हो क्योंकि कैबेसी बल्लेबाजी और गेंदबाजी तीनों चीज करेगा। ए प्रोस्पोडे को ले सकते हो जो कि आखिरी मैच से दो ओवर बॉलिंग पूरा करके आया हुआ है। बाकी कोई ज्यादा अच्छा ऑप्शन नहीं रहेगा। ये दो ऐसे प्लेयर्स हैं जिनको आप अपनी टीम से मिस कर सकते हो। पहला नाम है यहाँ से जे पीटर और दूसरा नाम है यहाँ से बल्लेबाज बॉलिंग ऑप्शन है आपके लिए यहाँ से आपके लिए एच स्मिथ। और तीसरा अगर कोई है, अगर आपको लग रहा है कि फ्लॉप हो सकते हैं तो के अर्नोल्ड भी फ्लॉप हो सकता है, बाकी मैं मिस नहीं करूंगा। बल्लेबाजी ऑप्शन है, आप चाहो तो यहाँ से अपनी टीम से डी थॉमस को निकाल करके ईस्ट चार्ल्स को ले सकते हो या फिर यहाँ से ले सकते हो डी सोलोमन को। बाकी कोई ज़्यादा जीएल में भी आपको रिस्क नहीं लेना है, एक एक दो दो प्लेयर्स के ऊपर चेंजेस कर लेना, बाकी कोई ज़्यादा रिस्क मत लेना। बात कर लेते हैं अपने यहाँ से कैवेसी वाइज कैवेसी की, जो कि एक स्मॉल लीग टीम के लिए बहुत जरूरी है। उससे पहले बता दूं आखिरी के पाँच छः महीनों से मैं अपना पूरा पैसा जो है सिर्फ और सिर्फ इलेवन चैलेंजेस आपको पर लगा रहा हूँ। इसका सबसे बड़ा रीजन है फैंटेसी के जितने भी एप्लीकेशन है आपको सबसे ज़्यादा लोअर फीस जो है इलेवन चैलेंजेस आपको पर ही देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप मेरे कहने पे बस एक बार अपने हज़ार रुपये लगा कर देखो, बिना हारे आपके सौ रुपये बचा लोगे सिर्फ और सिर्फ फैंटेसी फीस के रुपये। दस हज़ार रुपये इन्वेस्टमेंट करोगे तो बिना हारे आपके एक हज़ार रुपये बचा लोगे सिर्फ और सिर्फ फैंटेसी फीस के रुपये। उसके भी ऊपर से आपको चार से पंद्रह परसेंट के बीच है बोनस के भी पैसों का यूज करने मिलेगा सारे कॉन्टेस्ट के ऊपर। तो अगर आपको लोअर फीस चाहिए या फिर लो कंपटीशन लेवल चाहिए या फैंटेस्टिक दुनिया आपका लॉस हुआ हो, तीनों से किसी भी कंडीशन में मेरे कहने से एक बार इलेवन चैलेंजेस आपको अपना ज़्यादा से ज़्यादा पैसा लगाना शुरू कर दो। इलेवन चैलेंजेस आपका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन सेक्शन है सबसे ऊपर देखने को मिल जाएगा। जाओ अभी कभी डिस्क्रिप्शन है, जाओ मेरे कहने पे एक बार डाउनलोड करो और एक बार खेलो। मैं भी इस मैच के अंदर अपने पूरे पैसे जो है इलेवन चैलेंजेस पे लगाने वाला हूँ। यहाँ के यूट्यूबर्स पर टारगेट करूंगा जिससे कि टीम के इलेवन चैलेंजेस पे जीतने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो इलेवन चैलेंजेस पे जीतना आपके लिए आसान रहेगा, वो उसको डाउनलोड कर लो। बात करें कैपेसिटी वाइज कैपेसिटी तो यहाँ से जे अली बॉक्स के साथ वाइस का एक समय के लिए मैं सोच रहा हूँ कि एस नेत्रम को वाइस के मैं कर लूँ, क्योंकि इस मैच से चलने के चांसेस काफ़ी अच्छे हैं। लेकिन फिर मैं सोच रहा हूँ थोड़ा सा सेफ जाऊँ, दी जॉन के साथ चला जाऊँ। तो ये दोनों ऑप्शन आपके लिए वाइस के के लिए एक अच्छा ऑप्शन है। लेकिन अगर आप सेफ जाना चाहते हो, अगर आप सेफ जाना चाहते हो तो आर मोजस को भी रख सकते हो, यहाँ से दी एदवाद को भी रख सकते हो। बाकी रिस्की आपके लिए दी जोन और यहाँ से एस नेत्रम रहेंगे और सेफ आपके लिए दी एदवाद और यहाँ से आर मोजस रहेंगे। उम्मीद है दोस्तों एक प्ले का पूरा एनालिसिस बता दिया जिसका आप नाम भी नहीं जानते होगे। वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो सोनी का लाइन अप आने का तो हमारी फाइव टीम से Telegram channel पर ज्वाइन हो जाना, जिसका लिंक है डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन बॉक्स में दे रखा है। उसके अलावा अगर आपको इलेवन चैलेंजेस या फिर कुबेरा ऐप से लेकर के फ्यूचर में कोई भी प्रॉब्लम है तो बिना कुछ सोचे हमारे Instagram पे एक मैसेज कर देना। Instagram का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, एक घंटे के अंदर आपको प्रॉब्लम सोल्यूशन करा के दे दूंगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब करना मत भूलना।